तो क्वेश्चन आपके सामने है, ये क्वेश्चन है भाई, if cos A upon cos B is equal to m, cos, cos A upon sin B is equal to n, we have this is LHS, ये अपने पास LHS है, ये RHS है। तो बच्चों LHS से शुरू करते हैं, ठीक है। राशि समझ आ रही बात? LHS से शुरू करते हैं। चलो LHS है अपना m square plus n square into cos square B, ठीक है। अब बताओ समिष्टि, m square क्या होगा? M square होगा इस पोर्शन का स्क्वायर है ना, cos स्क्वायर A, अरे हट पागल, हाँ इधर स्क्वायर कर दो चाहे इधर स्क्वायर कर दो, इस, इस पे स्क्वायर करेंगे तो ये भी स्क्वायर हो जाएगा। चलो cos square B plus n square क्या होगा भाई? एन स्क्वायर इस पोर्शन का स्क्वायर होगा, cos A upon sine B उसका स्क्वायर कर दो, cos square A upon sine square B, bracket close and we will be writing cos square B in multiplication, ठीक है। चलो बेटा एलसीएम एलसीएम लेने से पहले I will suggest कि अपन लोग cos square A cos square A को कॉमन ले लें। तो cos square A को ले लो बेटा, कॉमन बाहर खींच लो, क्या बचा ब्रैकेट में? वन बचा यहां, one upon cos square B plus यहां भी वन बचा, one upon sine square B और ब्रैकेट क्लोज करके कॉस स्क्वायर बी लिख देते हैं, ठीक है। अब बच्चों गौर से देखना, ये एलसीएम क्या आएगा बताओ, कौन बता रहा है एलसीएम क्या आएगा? राशि तुम बताओ एलसीएम क्या आएगा, what will be the LCM? अरे यार गोल वाली ब्रैकेट लगाते हैं, बताओ एलसीएम क्या आएगा? Yes, sine square B into cos square B या cos square B into sine square B, दोनों लिख दो, किसी को भी लिख दो, मल्टीप्लाई है वो तो। तो sine square B dot cos square B dot means multiplication. चलो आगे भी बता दो राशि, आयुषी कोई तो बताओ बेटा, ऊपर क्या आएगा? Cos square B, cos square B already है तो ये आएगा ये sine square B, yes sine square B plus भैया यहां आएगा कॉस स्क्वायर बी। अच्छा समिष्टि राशि कोई भी बताओ, ये शायद फॉर्मूला बन रहा है कुछ ऊपर, देखो sine square A plus cos square A, sine square B plus cos square B, angle same जरूरी है बेटा, तो ये ऊपर पूरा वन हो गया। तो अपने पास कॉस, अच्छा सुनो, कॉस स्क्वायर बी से कॉस स्क्वायर बी यहां निपटा दो, यहां खत्म करो इसको, काट दो, ठीक है। अपने पास वन बचा ये राशि, we have one, तो cos square A, cos square A into ये पूरा बेटा one upon sine square B, one upon sine square B, ठीक है। तो बेटा इसको वन से मल्टीप्लाई कर देते हैं, कॉस स्क्वायर ए वन जा cos square A upon sine square B. अच्छा इसको राशि अपन दोनों का स्क्वायर है तो क्या अपन ऐसे लिख सकते हैं, cos A upon sine B का होल स्क्वायर, ऐसे लिख सकते हैं ना, we can write it like this. बेटा क्या इसकी जगह कॉट आ सकता है? मेरा क्वेश्चन, क्या इसकी जगह कॉट आ सकता राशि? कॉट बताओ समिष्टि, क्या इसकी जगह नहीं आ सकता बेटा? कॉट क्यों आ जाएगा बेटा? ये ए है, एंगल अलग अलग है ना, देखो ये एंगल ए, ये एंगल बी, एंगल अलग अलग है तो कोई फॉर्मूला वॉर्मूला नहीं लगेगा यहाँ। कॉस अपॉन साइन कॉट होता है बिल्कुल सही, लेकिन वो तब होता जब दोनों जगह सेम एंगल हो, ये ए है तो ये भी ए होता, ये होता बी, ये भी बी होता, तब लग सकता था, अभी तो नहीं लगेगा। Cos A upon sine B, बेटा cos A upon sine B क्या है? एन है बच्चों, दिस इज एन, तो ये हो जाएगा एन और इस पे स्क्वायर लगा, इस पे स्क्वायर, और बच्चों यही तो अपन को चाहिए था। तो भैया एल एच एस हमने सॉल्व किया and we ended at N square, इसका मतलब हमारा L H S R H S match कर गया। गॉट इट एवरीवन? समझ आई बात? इजी था राशि, सॉल्व करते चली जाओ, आ जाते हैं आंसर्स। अगर आपके फॉर्मूले कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आंसर दूर नहीं है बेटा, आंसर आते जाएंगे। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अपन।